समर्ण संग के दस गोल्डन रूल हैं जिन दस आधारों पर जिन दस खंबों पर ये खड़ा हुआ है उसका सबसे मजबूत खंबा पहले नंबर का है जिसमें साफ साफ ये कहा जाता है कि समर्ण संग केवल समर्ण ही इसके अंदर आ सकते हैं समर्ण ही सारा काम करेंगे समण के अतिरिक्त कोई भी ऐसा व्यक्ति जो समण नहीं है वो इसमें नहीं आ सकता और उसकी जो मेंबर्सिप है वो सिर्फ इसलिए माने जाती है क्योंकि वो समण है दूसरा इसका नियम है गोर्डन रूल नमबर टू कि समण संग में ना पहले कभी चंदा लिया गया ना अभी पॉब्लिक से कोई चंदा लिया जाता है और ना ही कोई सदस्द सुल्क मेंबर्सिप चार्ज या मेंबर्सिप फीज या आगे कभी भविस्दे में कोई भी किसी प्बी तरह की पड़सी या पैसा पड़िक से नहीं लिया जाए गया तीसे नंबर का इसका नियम है कि पहले कभी जातियां थी नहीं और जाती का जो अभ्यास होनासूरू हुआ है वह बहुत अविसे होना सुरू हुआ है चार्सो पांसो साल से उससे पहले जब तक संग रहा, संग में कभी जाती होती नहीं, इसलिए चुकि ये संग है, समरों का संग है, इसमें भी जाती का अभ्यास बैन है और अवैद है, जाती का अभ्यास इसमें कभी नहीं होगा, चौथा इसका नियम है, कि इसमें सिर्फ संग बात चलता है, संग बात का मतलब है, स संग के नियम और संग के उपर अधरित काम संग के दौरा संग के नियम और संग के लिए। बाईदासंग ging तो यहां एकल वाध परद्ध़ानवाध या नेतावाद या राजावाद या रानिवाद यहां कोई भी वाद 사्टे yönढ़ा नहीं चलना पांचवा है समण संग में कभी भी पद, प्रतिष्टा, मंच और माला ना पहले कभी हुए हैं ना अब हैं और ना ही बाद में कभी होंगे छटा इसका नियम है कि इसका कोई भी रईष्टे संग या कोई भी इसका पंजीकरन या कहीं इसको दर्ज नहीं कराये जाएगा ना ही इसका कहीं नामानकन होगा ना पहले कभी संग होगे हुए हैं ना इस संग का होगा ना ही आगे कभी संग का होगा सातमा जो आज हम इसको बताएंगे संगादी से सबसे उपर क्यों है संग ने इसको सबसे उपर क्यों माना है आठमा इसका नियम है संग राजनीती में कभी नहीं जाएगा नौमा इसका नियम है संग घातक की बापसी संग में कभी नहीं और दसमा इसका नियम है कि जो उपर के नौ नियम हैं, वो ना कभी बद्दे जाएंगे, ना खत्म किये जाएंगे, और ना कभी अमानने किये जाएंगे. ये धसके दस मीयम जितने भी समंगी हैं, नए या पुराने और जो आते हैं, ये उनका Приयंबल है. इसको हमेसा याद रखना चाहिए, इसको छापकर अपने घर पर वी के साथ में लगा लेना चाहिए, अपनी डायरी में, इसकी टी स्ट छपा लिन चाहिए, इसकी किताब, इसकी डायरी, इसके फोल्डर, इसके पंपलेट, इसकी पोस्ट, और इसको रोज याद करना चाहिए क्योंकि अगर आप इसको याद करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपका जो संग है प्राचिन काल में कैसे चलता था अब कैसे चलता है और दुनिया में इस संग के मुकाबले का नियम कोई कहीं है नहीं इसमें जो आज का नियम है संगादी सेस सबसे उपर संगादी सेस सबसे उपर का मतलब होता है कि संग का जो आदेस है संग जो आदेस देगा उस सबसे पहले सबसे उपर है और सब को मानना पड़ेगा कि बहुत पुरान नियम है क्योंकि संग के आदेश को कोई टाल नहीं सकता चाहें एक हजार हल चलाने वाले जमिदार जो उस समय सबसे बड़े साक्य कुल के जमिदार थे कपिल वत्तु के जिनको सुद्दोधन बोला करते थे जिनके दो भाई और भी थे और उन सबसे बड़ उस सिद्धत गौतम ने जब गड़ परिशा साक्य संग के जो परिशद होई और उसमें जो एक नियम ये लिया गया कि युद्ध करेंगे अब हम लोग कोलियों से और उस युद्ध के नियम को मानने से इंकार कर दिया सुद्धोधन ने सुद्धोधन के बेटे ने बड़ा आदमी है या उसके राजा पसंदी से कितने संबंध है या क्या नुक्सान होगा क्या फाइदा होगा बस आदेश दे दिया कि संग का सबुपरि नियम नहीं माना है और उस आदेश के तहत में साक के संग छोड़ना पड़ा सिद्धत गौतम को यानि देश निकाले पड़े या यह जो संगादी से सब्द है यह बहुत पुराना है और यह बुद्ध के समय बुद्ध के समय से पहले का है बुद्ध ने इस सब्द को संगादी से इसको जो नियम मराए भिकों के उसमें इसको रखा और पांस से लेके सत्रे नंबर के तेरे नियम इसमें डाल है कि अगर कोई दोस होता है अगर कोई अपराद होता है तो उसकी जो सजा की घोशना है वो सिर्फ संग कर सकता है ऐसे तेरे नियम बुदने भिक्कों के लिए बनाए वो हमारे लिए नहीं है क्योंकि यहां जो लोग है और जो भिक्कों है खास तोर से वो इस बात में बड़े कन्फूज हो जाते हैं कि जो नियम भिक्वों के हैं क्या वो हमारे भी हैं साधान लोगों के जो नियम भिक्वों के हैं क्या वो साधान महिलाओं के भी हैं जो नियम उपासक और उपासिका के हैं क्या वो नियम हमारे भी हैं वो नियम हमा की वार जो बड़ा कोी विद्वान आपको मानता है और जो पाली का इधवुदर सेक्वीलिटर्शनल ले आता है तो वो कहेगा कि आपको ये तीन अक्षरों से मिलके बना हुआ है संग, आदी और सेस यानि संग का मतलब हो गया संग जो लोगों का समू होता है और आदी का मतलब हो गया आरंब और सेस का मतलब है जो सेस रह जाता है जो बचता है पर इसका कोई मतलब बनता नहीं है क्योंकि बुद्ध ने जो आदेश दिये हैं, जो नियम बनाए हैं, उसमें संग की घोशना है, संग आदेश देता है तो तेरे परकार के नियम ऐसे बनाए बुद्ध ने जिनको सिर्फ संग ही आदेश दे सकता है, एक अकिला भिकू या एक अकिली भिकू या चार भिकू या चार भिकू या अगर बुद्ध भी चाहें तो अकिले आदेश नहीं कर सकते, संग ही आदेश करेगा, ऐसे तेरे नि नियम तो कामा सक्ती के हैं, यानि कामा सक्ती वेवचार के हैं, और दो नियम हैं कुटी के निमान के, यानि के कुटी का निर्मान करने के दो नियम है, कि कुटी कैसे बनानी है, संग कैसे आदिस करेगा, और दो नियम है, अगर पाराजिक का कोई दोस है, इलजाम है, अगर व व्यक्ति नहीं लगा सकता, संग पास करेगा, कि इसको संग से निकालना है या नहीं है। यानि यहाँ जो नियम हैं, उसमें जो व्यांट में यहाँ जाँ लगाएगा। दो व्यक्ति अगर किसी पर if इल्जाँ लगाना चाहें? कि इस पे पाराजिक का यानि कि इसको संग से बाहन निकालने का इसना पराद किया है वो जाम भी पुरा संग लगाएगा तो ही माना जाएगा एक दो व्यक्ति का नहीं है ऐसे ही एक नियम इसमें है दो नियम संग में फूट डालने के यानि संग में फूट डालने के दो नियम संगादी सेस में आते हैं और एक आता है संग की बात ने सुनने का जो वाला होता है यानि कि कोई बात ना सुने ऐसा कोई बनता है तो एक निये मुस्किली आता है और एक आता है कुलों को बिगाड़ने का निया ये तेरे नियम है पर ये तेरे के तेरे विखकों के नियम है हमारे नहीं है पर संगाधी सेच जो सब्ध है वो संग के लिए है क्योंकि संग तो समडों का बहुत पहले से चला आ रहा है बुशंचेवी पहले का है तो आदेश तो उससमीब पारित होते थे और बुद्धु को भी संग ने आदेश दिया संगाधी सेच हुआ कि उनको निकलना है जाना है सिद्धत गौतब भी तब तक तो वो चलेगे तो ये जान ले पहली बात कि जो संगादी सेस होता है उसका आदेस सिर्फ संग देगा और ये संग के आदेस लगाता लगाता बनते रहते हैं और बिगड़ते रहते हैं क्योंकि संग को जब लगता ह कि संग के हित्में ये आज ये बात है तो उसका आदेस दे सकता है और अगर लगे कि अब ये बात संग के हित्में नहीं है तो संग उसका आदेस दे सकता है इसका सिर्फ एक नियम है कि संग कौन सा आदेस पारित करता है और कौन सा आदेस देता है कम और किया का मतलब होता है क कर्म यानि दुनिया में जितने भी कम और क्रिया है जो जीवन का अधार है ये काम और क्रिया ये लगाता लगातार कार्य और क्रिया होते रहते हैं काय और कार्य का मतलब होता है जो सरीर काय माने होता है सरीर काया काया से किया हुआ जो भी कम है उसको कार्य बोलते हैं तो ये क रहे ये कम ये क्रिया ये निर्टर जीवन में पहरे से चलती आ रही है और अभी भी चल रही है और ये जब तक पूरी की पूरी यूनिवर्स रहेगी ये क्रियां पिट्टी क्रियां ये चलते रहेंगे जीवाते रहेंगे जाते रहेंगे मिटते रहेंगे बनते रहेंगे ब जब काम करवने की छमता किसी भी जीब में आ जाएगी तो वो काम करेगा भी और काम करवाएगा जब वो काम करवाएगा तो उसका दो नियम आएंगे पूरी दुनिया में कि या तो कोई समू काम करने का आदिस दे और या कोई व्यक्ति काम करने का आदिस दे तो व्यक्ति अ वो लाजाबाद में आ जाएगा रानिवाद में आ जाएगा या जो डिक्टेटिशिप में आ जाएगा अगर अकिला व्यक्ति होगा पर अगर सामुहिक लोगों का निर्णे अगर होगा और वो एक व्यक्ति उसको लागू करेगा जैसे संविधान में होता है तो वो संगभा चला रहा है सब लोग मिलके उसका आदेस दे रहे हैं या कुछ दो चार लोग इने चुने उसका आदेस दे रहे हैं यह बात इसलिए important है क्योंकि संग का जो आदेस है वो संग ही दे सकता है एक दो व्यक्ति नहीं दे एपने एकच्छाों के तो वो फिर संग का निर्ने नहीं हो सकता शचैली संग के आखरे में कभी नहीं हो सकता उससे संग से क्या लेना देना, वो अपनी मर्जी पूरी करेगा, जो उसके मन में है, वो पूरी करेगा, उसके मन में आया कि बसको पहार से उपर से फैक के देखें, क्या होता है, तो बसको फिकवा देगा, पर अगर संग निर्ने लेगा, तो संग में जो लोग है, वो ये कह अरे पागल हो क्या बसको उपर से फिकवारे वो तो तूटी जाएगी उसमें क्या बचेगा तुमारा दिवा खराब है क्या ये संग का नियम है यानि संग कोई भी टेड़ा काम या खराब का आदेश कभी नहीं दे सकता एक पागल होगा संग में दो पागल होंगे तीन और बहुमत तो कभी पागल होता ही नहीं है पर एक व्यक्ति के पागल होने की संभावना या कुछ दो चान व्यक्ति के पागल होने की संभावना बहुत अधिक होती है और उनके पागलपन से पूरी जो समदा है जो पूरा लोग है या पूरा संग है या पूरा समू है या निर्ने का पूरा पूरा अधिकार मिला जिनको राजा बोला या जिनको मंत्री बोला या जिनको प्रोहित बोला या जिनको डिक्टेटर बोला या जिनको एनार की बोला या जिनको ताना साह बोला ऐसे व्यक्ति जितने भी हैं या जितने भी संग्ठनों के मालिक हैं जो पद मर्जी के ओर्डर निकालते हैं और अपनी मर्जी से काम करते हैं उसमें अपने और अपने बच्चों का फाइदा पहले देखते हैं फिर अपने समुदाय का समुदाय का फाइदा देखते हैं फिर कहीं वो पूरे पूरे लोगों की सुनते हैं इसलिए यह हमारी पुरानी पर में कोई भी गरवड़ी होना लगबग जीरो है लगबग जीरो है क्योंकि किसी समुधाय में 49% लोग खराब हो सकते हैं पर 11% लोग अगर ठीक हैं और संग वहाँ चल रहा है तो उसके सही निर्णे होने का बहुत अच्छा चांस होता है और अगर सारे ही संग में पागल हो जाएं तो फिर तो उसका इराज दुनिया में कहीं है बस ऐसा होता नहीं कभी क्योंकि समुम है जो आवाज सेस है विने में कहीं लिखा हुआ है सब्द है आप हमको धंब सिका रहे हो आप हमको धंबिक बना रहे हो दरसली यह जो समण संग है कि धंबिक नहीं बना रहा है यह किसी को नहीं कह रहा है कि आपको भगवान बुद्ध का अनुयाई बनना है या आपको बुद्धं सरणं गच्छा मी कहना है या धंबंग सरंदंग गच्छा मी कहना है ये काम specific भिकों का और भिकुनियों का है ये काम हमारे जैसे साधरन लोगों का नहीं है इसलिए भिकों का संग अलग बनाया हुआ है बुझने और विकुनियों का संग अलग बनाया हुआ है और जिनको धम सीखना है ऐसे जो उपासन पर बैठने वाले लोग हैं जो धम सीखते हैं उपासन पर बैठ कर बरावर वाले आसन पर बैठ कर उनको उपासक कहा और जो बरावर वाले आसन पर बैठ के महिला सीखती हैं नारी सीख हैं चार तरह के लोग हैं जो ढम आशे आ जह सीखने वाले उनको साबक में कह सकते हैं सावक सावक बच्छा होता है उसको सिस्पय वहते हैं सामनी देट हैं उनके नियम अलग है समण संग के नियम बिलकुल अलग है समण संग बुद्ध के भिकु संग भिकुनी संग उपासक संग और उपासी का संग से भी पहले का संग है इसलिए ये हमारे अथी तत्व का सवाल है अथी तत्व का मतलब है अस्तित्व का सवाल है अस्तित्व अथी म के लिए उसके लिए समर्संग और यह समर्संग राइट टाइम पे राइट समय इसलिए निकल के आगए आपने आप क्योंकि इसका समय आगया निकलने का इसने हमें पहले भी बचाया था हमारे अस्तिकों और यह फिर बचाएगा यह गारंटी है इसलिए कोई व्यक्ति अगर ये कहता है अरे वो समर्संग वाले तो धम सिकाते हैं वो समर्संग वाले तो बुद्ध की बात करते हैं अरे वो समर्संग वाले तो बुद्ध की गच्छां बोलते हैं तो आप उनको बता सकते हैं कि उसके लिए अलग ब्रांच पुद्ध की जो बुद्रे बराई है जिसको बिकुरी संग उपासक संग और उपासी का संग बोलते हैं पर बाकी जो लोग हैं जो करोड़ी संख्या में थे और जो धम का सिर्फ पंच्शील का पालन करते थे उनका ये समड संग है और समड संग में बिकुरी और उपासक और उपासी का भी आते हैं इसलिए हमारा बिकुर भिकुणी से कोई भी छगड़ा नहीं है कई वार हमारे जो भिकुण हैं वो इस बात लिए बड़े परिसान हो रहे हैं अरे समड संग तो हमारा है और ये समड संग तो समड तो हमको कहा गया है सिर्फ किताब में उनको समड कहा गया है आइडिट्री खतम करने के लिए यानि प्राचीन सब्द को अगर कोई ये पूछे के भई समड आप थे तो उसको बहका दिया गया कि किताब में लिखा हुआ है समड माने सादू सादू का मतलब सांथ होता है सादू का मतलब होता है जो निच को धारण कर ले उसको सादू होता है तो सांथ को जो सांथ होता है उस आख्येता हैं इसलिए किताबों में लिख दिया गया कि समर्ज का मतलब साधु होता है तो भिकू से पूछना चाहिए कि भिकू Aleva आगल भिकुझ番 कि को समर्ट कहते हैं तो भगवान भुद्ध ने तो कभी भिकु अगल को सम्रब नहीं अन्हों सब्केटे निया है उनका एक सब्वर्ण मैंने तो आज तक पड़ानी उन्हें के साथ तो जरू सम्दम सुना इस लिए तो इसाथ निए इस बगवान बुद्ध ने कभी ये कहा ही नहीं अपनी भासा में कि समड़ो समड़ी समड़ा इधर आओ और मैं आज तुमको देशना दोंगा हमेशार उन्हें भिक्वे कहा या बंते कहा तो कहां से समड़ो समड़ा भिक्व होगे भिक्वडी होगे पहली बात दूसरी बात यह है कि वो अपने को भिक्व संग बोलते हैं और भिक्वडी संग बोलते हैं वो कभी अपने को समड़ा संग और समड़ी संग नहीं बोलते तो पैक्टिस में उनकी है ही नहीं पैक्टिस में उनका इसलिए नहीं है क्योंकि समड़ संग हमारा संग है और इस साधार से लोगों स्रमिक लोग हैं उनका है हमको जवरिष्टी स्रमिक बना दी और हम भी सुर्टार करके चले आए कि बड़े खुज हो के हम तो सरम करने वाले पर सरम तो सभी करते हैं पर इसा नहीं कहा गया यह सब्दों बड़े टेड़े मेड़े बदल दी है इसलिए इस पर लगाता है चर् स्रम जीवी स्रमिक स्रम कार्ट स्रम मत्राले यह परिस्रम यह हमारे सब्द नहीं है हमारे जो सब्द हैं वो समन हैं समना हैं समनों हैं सामने रहें यह सब्द हमारे हैं कमकार हमारा सब्द है यह सब्द हमारे हैं जिसमें बड़े-बड़े राजा और बड़े-बड़े जो वो सब हमारे के हमारे सम्रार स्वमिला करते हैं इसलिए संग नएने आदेश देगा और संग का जो आदेश आएगा संग ही पारिख करेगा जैसे एक संग ने आदेश दिया नागपुर के अंदर यहां 700 लोग थे यहां यह बात रखी गई कि भाई अब हमको एक सहर में एक ही फेस्टिवल एक ही जैन्ती या एक ही मरणदनी या एक ही कायकरम करना चाहिए वो नगर का पूरा एक होना चाहिए जो सारवजिनिक कारेकरम है यानि पब्लिक का कारेकरम पूरे सहर में एक होना चाहिए चाहिए कितना बड़ा सहर है और घर-घर में सब का प्राइवेट हो तो ये बात वह माने गई तो ये संग का आदेश बने गया दूसरा संग का आदेश जो दिली के अंदर जो बात माने कि हमको संग को नमामी करेंगे हमारा पुराना सिध्धानत है तो हम तीन वार नमामी करेंगे एक सुबह उठने के बाद हम संग को नमामी करेंगे एक दुप कहना है, जैसे बहन जी कहना है, जैसे यहां जितने भी लोग हैं, वो सब अपना अपना खाना लेके आएंगे, या वो अपने अपनी गाड़ी से आएंगे, या खर्चा देंगे, या अपना जूते च्च्च्च्च च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च रहते हैं क्या नियम बना रखे हैं जोड़ने के लोगों को पद दे दो क्या नियम बना रखे हैं लोगों को अगर बुलाना हो तो किसी बड़े अफसर्व को बला लाओ किसी बड़े बुद्दी जीवी को बला लाओ किसी बड़े नाम को बला लाओ उसको मंच बठाओ, या किसी फिल्मी कलाकार को बला लो, या नचनिया को बला लो, वो वहाँ नाचे की गायेगी, वहाँ नाच काना करेगा कोई फिल्मी कलाकार, लोग आ जाएंगे, फिर हम अपनी बात कहेंगे, तो हम नेता बनगे, लोग खाना खिलाते हैं, लोग की बात है समरसंग के अंदर, कि ना तो यहां किसी का फोटो चपता है, ना किसी का नाम चपता है, ना यहां किसी को कोई कोई मुख्याथिती होता है, ना यहां कोई पद है, ना यहां कोई पोस्ट है, ना यहां मन्च है, ना यहां माला है, यहां कोई खाना भी निकलाता, स या कोई पद मिलेगा या पैसा मिलेगा या कोई चंदा भी खटा नहीं होता नहीं है यह चंदा लेते हैं नहीं देते हैं इन सारी बातों के बावजूद भी लोग लगातार इखटे हो रहे हैं तो इसलिए इखटे हो रहे हैं कि उनको अपने पुराने संग के आदेस याद आते जा रहे हैं और वो संग के आदेश के अनुसासन में पालन करते जा रहे हैं और क्या होता है संग और क्या होता है समढ़ संग यह संगादी सेश जो है यह संग के आदेश हैं यही समढ़ संग है क्योंकि यह संग के आदेश नियम है और संग तब तक जीवित रहता है जब पूरा खतम हो जाएगा, इसको कोई नहीं बचा सकता, पर जब तक इसके नियमों का बंडल, इसके नियम जब तक मानते रहेंगे, और इसके नियमों को पोटेक्ट करते रहेंगे, यानि संग के आदेसों को मानते रहेंगे, और संग के आदेसों की शुच्छा करते रहेंगे और संग के आदेशों पर चलते रहेंगे, ये समर संग बढ़ता जाएगा, और ये बढ़ते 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 विसाल ब्रच बन जाएगा, इस पर इतने सेव आएगे, कि आप खाते खाते ठक जाओगे, पर इसकी सेव खतर नहीं होंगे, कितना फल इसके आने वाला है, और पहले भी आया है, इसलिए संग के आदेश को सब्बो पर ही माना है, सबसे उपर माना है, और संग के आदेश हमेशा सबसे उपर होते हैं, अगर आपने संग के आदेश को अपने सर पर नहीं रखा, और अपने सर का ताज बना के उसको नहीं माना, तो संग आपको फल नहीं वाला है नहीं इसलिए हमारा जो हर एक नियम है वो गोल्डन रूल है और हर एक नियम एक से बढ़तर है और इसलिए संग के आदेस सबसे उपर हैं क्योंकि संग के आदेस ही संग है और हम तब तक जुड़े हुए हैं जब तक हम संग के आदेस मानते हैं आपने देखा होगा क को कहीं परिशान करते हैं, संग में नेता गिरी नहीं है, वो नेता बनने आये होंगे, संग में कहीं व्यक्ति बाद नहीं है, कोई व्यक्ति बाद में आये होंगे, संग में कोई हीरो नहीं बन सकता, वो हीरो बनने आये होंगे, संग में एक व्यक्ति बात नहीं मानी जाती है उन्हें अपनी बात कही होगी पर संग ने नहीं मानी होगी तो उनको अच्छा नहीं लडगा होगा संग में काम करना पड़ता है उनसे काम हुआ वानी होगा संग में फालतू की बात हैं नहीं होती हैं लोगों ने बहुत सारी चीज़ों सकती हैं संग की ने कोई बात उनको पसंद नहीं आया हुगी इसलिए वह चले गए के बिसमीन Regina अच्छा है कि अगर संग के नियम पे नहीं चल सकता है तो यहां रहके करेगा भी क्या, पर हमें ऐसे लोग ढूनने हैं और ऐसे लोग लाखों में हैं, करोड़ों में हैं, जो संग की ढून रहे हैं और संग के नियप पर चलने के लिए फ़र्फडा रहे हैं, तलफ रहें हैं, पर संग लोग जुड़े हैं वो वो लोग जीते हैं जो जो लोग इखटे रहे हैं उनकी हमेसा स्वक्षा रही है जो जो लोग एक साथ एक साथ रहके काम करते हैं उनके काम बड़े आसान और हलके हो जाते हैं जो जो भी लोग जुड़े हैं उनको कोई हरा नहीं पाया है जो लोग ज हैं раम माने वाले कि वह सब अलग है और अलग अलग का शिकार हो यह इतना मजूद संहे यह पहले भी इतना मजूद था और यह कहीं गया नहीं बस समर्ण का सर्मर्ण कर दिया और आपने समर्ण का समर्ण करके इसमें दिन राद दिन राद जुड़ना है जुड़ना है जुड़ना है जुड़ना है जुड़ने की जो जुड़ने है वो जीते हैं अभी जुड़ेंगे तो अभी जीतेंगे और सौ साल बाद भी है बस जुड़ना है जुड़ना है धन्यवाद संगह नमामी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब मैं छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे अपने page पे अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या परमिसल लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सब का है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सों का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद तम्मं सरेणं गच्छामी संगं सरेणं गच्छामी तुम्तियं पी बुद्धं सरेणं गच्छामी तुम्तियं पी दम्मं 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 सरेणं गच्छामी बुखियं पी सन्यं सर्णं कच्छामी तर्तियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी बुखियं पी बुद्धं सर्णं कच्छामी तर्तियं पी सन्यं सर्णं कच्छामी साथु, साथु, साथु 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 यह